आशावादी और प्रतिभावान मेष राशि की यही है पहचान। मित्रों, आप समझ गए होंगे कि आज मैं मेष राशि के लोगों के जीवन के बारे में संपूर्ण जानकारी देने का प्रयास करूँगा। मित्रों, मैं राघव राम मिश्रा आप लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल आप और आपका भविष्य कार्यक्रम में एक बार पुनः स्वागत करता हूँ। आज हम मेष राशि के लोगों के जीवन के बारे में, इनके जीवन में क्या-क्या कठिनाइयाँ आती हैं, इनके जीवन में कब-कब सफलता मिलती है, इनका संतान के साथ कैसे संबंध रहते हैं, वैवाहिक सुख आदि के बारे में विस्तार से बात करने हो। मेष राशि का स्वामी मंगल होता है। मंगल को देवताओं का सेनापति कहा गया है, इसीलिए मेष राशि के लोग जो होते हैं वो हष्ट पुष्ट और चुस्त दुरुस्त होते हैं, तेज तर्रार होते हैं। हमेशा कोई काम करना हो तो जोशीले होते हैं, जोश में भरे रहते हैं। जिस काम को करना है, अब जिस काम को इनके मनपसंद काम, जिसमें लड़ाई झगड़ा, कोई नया काम, दौड़ भाग, खेल कूद आदि में ये बड़े जोश में रहते हैं। बातचीत करना हो तो ये बातचीत करते समय भी अपने को बहुत कभी-कभी उत्तेजित हो जाते हैं। तो यह इनके जीवन की हमेशा उतार चढ़ाव की एक घटनाओं से भरा होता है, लेकिन सफलता जब तक ये प्राप्त नहीं कर लेते हैं तब तक ये शांति से बैठते नहीं हैं। मेष राशि के जो बच्चे होते हैं, बचपना इनका होता है तो ये पतले होते हैं, मध्यम कद के होते हैं, मध्यम कद से थोड़े बड़े शरीर के भी पाए गए हैं, लंबे कद भी, लेकिन ज़्यादातर ये मध्यम कद के होते हैं। शरीर से हष्ट पुष्ट होते हैं। खाने पीने के मामले में इनकी हाजमा की शक्ति बहुत मजबूत होती है। ये जो भी खाते पीते हैं सब हजम होता है और यही कारण है कि इनके शरीर में बहुत एनर्जी होती है। ऐसे लोगों का थोड़ा बड़ा परिवार होता है। परिवार में इनके लिए ज़्यादातर, क्योंकि ये थोड़े गुस्सैल स्वभाव के होते हैं और किसी से दब के रहना, झुक के रहना, ये मेष राशि वालों को कभी बर्दाश्त नहीं होता है। ये विपरीत समय में भी आप देखोगे कि अगर मेष राशि वालों के सामने कोई झगड़े की बात करे, कोई उत्तेजना की बात करे, ये किसी कारणवश, किसी मजबूरी बस भले ना बोल सके, परिवार का दबाव हो, ये हो, लेकिन आप इनकी आँखों में देखिए, इनके आँखों में एक प्रकार का तेज उत्तेजना उत्पन्न हो ही जाता है। ये कितना भी अपने को नियंत्रण करें, नहीं झगड़ा करना है, हमको बोलना नहीं है, चुप रहना है, लेकिन इनके शरीर के एक एक अंग में ऐसी स्फूर्ति उत्पन्न हो जाती है कि इनका बस चले तो ये नहले पर दहला जवाब देना जानते हैं। क्योंकि मेष राशि के लोग शुरू शुरू में भी बड़े सीधे साधे होते हैं, बचपना में ये बिल्कुल लड़ाई झगड़ा पसंद नहीं करते हैं, लेकिन इनका जीवन ही कुछ इस तरह व्यतीत होता है कि कोई ना कोई पारिवारिक कलह, परिवार में पड़ोसियों से कलह, अन्य लोगों से कलह, तो वो इनके जीवन में जन्म लेने के कुछ ही दिन बाद इनको प्राप्त हो जाता है। ये ना चाहते हुए भी इनका लड़ाई झगड़े से नाता जुड़ ही जाता है। अब ये बात देखा गया है कि वैसे तो मेष राशि के लोग कभी किसी को नाजायज़ कष्ट नहीं देते हैं, किसी को तकलीफ नहीं देते हैं। अगर इनको किसी ने परेशान किया, कष्ट दिया, लड़ाई झगड़ा किया, तो ये उस समय वक्त के अनुसार भले न जवाब दे सकते हों, लेकिन एक बात निश्चित है कि जब तक ये सामने वाले को परास्त नहीं कर लेते हैं तब तक ये शांति से बैठते नहीं हैं। इनके मन में वो बात हमेशा एक बेचैनी जैसी बैठी रहती है, उसने हमको ये कहा, उसने हमारे साथ ऐसा किया। तो ये इनके जीवन की एक विशेषता होती है कि जब ये अवसर पाते हैं तब ये ललकार कर दुश्मन को मारने वाले होते हैं। ये सब तो इनके बचपन का है। अब खेल कूद के ये बड़े शौकीन होते हैं। कोई भी खेल हो, ये एक ही बार में देखेंगे और तुरंत समझ जाएँगे, अगली बार इनको देखने की जरूरत नहीं है, स्वतः खेल कूद में। और जब एक बार खेल कूद में आ जाते हैं तो बहुत मेहनत परिश्रम करके खेल कूद में ये अपने आप को आगे बढ़ते भी हैं और अपनी टीम को विजय भी दिलाते हैं। क्योंकि ये बड़े परिश्रमी हैं, दौड़ भाग करने इनका एक शौक होता है। यहाँ तक कि ये बचपन में अगर साइकिल भी चलाते हैं तो इतनी तेज गति से चलाएँगे, कोई वाहन भी चलाते हैं तेज गति से चलाएँगे और रिस्क इतना लेंगे कि अपने वाहन पर अगर टू व्हीलर का है तो दो लोगों, तीन लोगों को, चार लोगों तक को बिठा लेते हैं। डर मेष राशि वालों में बिल्कुल नहीं पाया जाता है। हाँ, ये है कि सभ्यता इनके अंदर कूट कूट कर भरी होती है। किसी का आदर सम्मान करना हो, किसी के साथ व्यवहारिक बातचीत करनी हो, बिल्कुल नम्र व्यवहार करके नम्र बातचीत करेंगे। इनको कोई उत्तेजित ना करे, उकसावे ना, तो ये किसी से कभी भी विवाद नहीं करते हैं।
इनके जीवन में बचपन से जो मैंने बताया तो ये बचपन से चूँकि विवादित ज़्यादातर समस्याओं के कारण ये क्रोधी स्वभाव के रहते हैं, लेकिन फिर भी परिवार के दबाव के कारण ये किसी से उलझते नहीं हैं। धन भाव, कुटुंब भाव, वाणी भाव। अब आप देखोगे कि मेष राशि के धन भाव में कुटुंब, धन, वाणी भाव पर वृषभ राशि बैठती है और वृषभ राशि का स्वामी शुक्र होता है। तो मेष राशि वालों का जो जीवन होता है, ये एक प्रकार से आनंदमय ही व्यतीत होता है। खाने पीने की बचपन में कोई समस्या नहीं होती है। परिवार कितना भी आर्थिक समस्याओं से रहे, लेकिन मेष राशि के लोगों के खान पान के मामले में देखा गया है कि इनकी कोई कमी नहीं रहती है। परिवार के लोग इनका विशेष ध्यान रखते हैं और बहुत ही लाडले होते हैं। लाड दुलार इनको भरपूर मिलता भी है और ये स्वतंत्र विचार के होते हैं। परिवार के साथ इनको घूमना फिरना बहुत अच्छा लगता है और परिवार के लोग भी इनको अपने साथ घुमाने, टहलाने, यात्रा पर ले जाने के इच्छुक रहते हैं। तो इनका बचपन से समय समय पर यात्राएँ करने का अवसर मिलता रहता है और यही कारण है कि यात्राओं से भी ये बहुत कुछ सीख लेते हैं। पढ़ने लिखने के मामले में तो ये थोड़ा शुरू शुरू में आलसी होते हैं, लेकिन जब ये अपने मित्रों को अपने से अधिक अंक आदि लाने की बात देखते हैं, तब इनके अंदर एक जोश पैदा होता है, जुनून, इनको भी अच्छे अंक लाना है, अधिक से अधिक अंक लाना है, यहाँ तक कि क्लास में सबसे पहला रैंक लाना है। और इसके लिए ये भरपूर प्रयास करते हैं, मेहनत करते हैं। परंतु कभी-कभी परिवार के इनके सभी लोग उतने शिक्षित नहीं होते हैं, तो एक मिक्स वातावरण में इनका जो जन्म होता है तो उसका इनके शुरुआती शिक्षा में काफ़ी प्रभाव पड़ता है। इसलिए बहुत सी विषय जैसे अंग्रेजी हुआ, गणित हुआ, में इनको बहुत परिश्रम करना पड़ता है, लेकिन धीरे-धीरे ये अपने परिश्रम से, मेहनत से अपने आगे बढ़ने में सफल होते हैं। इनको इनके चाचा का, मामा मौसी आदि का भी भरपूर सुख प्राप्त होता है। साथ ही साथ ये भी देखा गया है कि पड़ोसियों का भी ये सहायता करने में पीछे नहीं रहते हैं, लेकिन बशर्ते पड़ोसी इनके घर की, इनके परिवार की बुराई ना करें। तो ये पड़ोसियों के साथ मिलजुल कर रहना, उनकी सहायता करना इनका व्यक्तिगत नेचर होता है।
धन के मामले में देखा जाए तो मेष राशि के लोग बचपन में तो धन बचा ही नहीं पाते। इनको धन मिलता है, पॉकेट मनी मिलता है माता पिता के द्वारा भी इनको धन की प्राप्ति होती है। धन ले जाएँगे, खुद भी खाएँगे, अपने मित्रों को भी खिलाएँगे। इनको अपने मित्रों को खिलाने में बड़ा आनंद आता है। बचपन से एक दानशीलता इनके अंदर पाई जाती है और यही कारण है कि धन को ये बहुत अधिक सम्मान नहीं देते हैं। धन के लिए ना तो इनको कभी बड़ी समस्या आती है और ना ही ये बचपन में धन का महत्व को समझ पाते हैं। भाई स्थान, पराक्रम स्थान। अब आप देखोगे कि मेष राशि के भाई पराक्रम स्थान में मिथुन राशि बैठती है, उसका स्वामी बुध होता है। बुध ग्रहों में राजकुमार होता है। ठीक इसी तरह से इनके भाई भी होते हैं, बहन का भी सुख प्राप्त होता है, भाइयों के भी ये लाडले होते हैं और बहन से तो विशेष स्नेह इनको मिलता रहता है। कभी कभी ये क्रोध में भाइयों से भले गुस्से में कुछ बात कर ले, लेकिन इनके भाई लोग इनको अत्यधिक प्यार करते हैं। भाइयों का इनको सुख प्राप्त होता है। आगे चलकर जब इनके बड़े हो जाते हैं, इनकी शादी विवाह आदि के बारे में बाद में हम बात करेंगे, तो भाइयों से जब अलगाव की नौबत आ जाती है तो भी यह अपने भाइयों के प्रति हमेशा सहायता करना, उनका ध्यान रखना, उनके लिए ये क्या कुछ करना चाहिए, करने से हमेशा अग्रणी रहते हैं। हाँ, ये भी देखा गया है कि जब इनके शादी विवाह बच्चे हो जाते हैं तो भाइयों के सुख सहयोग में कुछ कमी ज़रूर आती है, लेकिन फिर भी यह अपने तरफ से अपने भाई बहनों का सहायता करने से कभी पीछे नहीं रहते हैं। पराक्रम के मामले में तो मेष राशि वाले को कोई ऐसी चीज़ है ही नहीं असंभव कि जो इनको डरा सके। जंगल में शेर है तो लोग शेर के नाम से ही डर के भागते हैं। मेष राशि के लोग ये प्रयास करते हैं कि किस तरह वो शेर को देखा जाए। कोई ना कोई इनके अंदर डर नहीं है। लोग भागेंगे तो ये भी दिखावे के लिए भागेंगे, लेकिन सबसे पीछे भागने में सबसे पीछे और खदेड़ने में सबसे आगे कोई चीज़ में। तो ये मेष राशि वालों की विशेषता होती है कि ये पराक्रम में सबसे साहसी होते हैं। खेल कूद में भी यही चीज़ देखी जाती है। ये जिस टीम के सदस्य होते हैं उस टीम में ये सबसे अग्रणी भूमिका भी निभाते हैं और अपनी टीम को ये विजय अवश्य दिलाते हैं।
माता मित्र मकान सुख भाव। अब आप देखोगे कि मेष राशि के चतुर्थ घर में कर्क राशि बैठती है, कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा होता है। तो इसलिए जिस प्रकार ग्रहों में चंद्रमा राजा माना जाता है, ठीक उसी तरह से इनका जो ग्रहों में योग बनता है। इनकी माता बड़ी ही धार्मिक, बहुत ही नम्र विचार की, बहुत सभ्य होती है। इनकी माँ इनके प्रति हमेशा सतर्क रहती हैं, कहाँ गए हैं, कोई लड़ाई झगड़ा न कर ले, कोई उपद्रव न कर ले, ये हमेशा इनके लिए ही चिंतित रहती हैं। वैसे तो इनको बहुत प्यार करती हैं। इनकी माँ कहीं भी कोई भी छोटी यात्रा हो, बड़ी यात्रा हो, कहीं भी जाना है, मेष राशि के पुत्रों को वो अपने साथ अवश्य ले जाती हैं। इसका कुछ भी कारण हो सकता है, ये भी हो सकता है कि अपने इस पुत्र के बदौलत इनकी माँ बिल्कुल निडर होकर कहीं भी आती जाती है। उनको ये पता होता है कि उनका पुत्र है तो एक शेर जैसा है, तो कहीं डरने की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन परिवार में भी इनकी माँ इनके लिए हमेशा ध्यान रखती है, किसी से लड़ाई झगड़ा ये ना करें करें तो इनकी माँ हमेशा इनको नियंत्रण करती है। वैसे यह अपनी माँ के बड़े आज्ञाकारी होते हैं। माँ ने ये कह दिया कि यहाँ एक खड़े रहना है तो ये खड़े रहेंगे। माँ की आज्ञा का ये कभी अपने जीवन में उल्लंघन नहीं करते हैं। यही कारण है कि इनको मातृ सुख भरपूर मिलता है और जिस तरह ये अपने माँ के लाडले होते हैं, उसी तरह इनकी माँ जो चाहती है वो इनको बनाती है। डॉक्टर, इंजीनियर, जो भी इनकी माँ चाहेगी या ये जो भी बनना चाहते हैं, अपनी माँ को ये जो बात बताएंगे, इनकी माँ को उचित लगता है तो वो उचित सलाह हमेशा देती है। यहाँ तक कि ये बड़े हो जाते हैं, इनकी शादी विवाह बच्चे हो गए, तो भी ये अपने माँ के बिल्कुल नियंत्रण में रहते हैं और इनकी माँ अगर इनको डांट भी दे तो भी इनको कभी बुरा नहीं लगता है। बचपन में इनकी माँ के द्वारा इनको अच्छी खासी पिटाई भी होती है, लेकिन इनको इनकी गलतियों की सज़ा इनकी माँ के द्वारा मिलता है, इसलिए इनको एक प्रकार का आनंद आता है। ये खुश हो जाते हैं कि चलो गलती किया था, माँ ने पिटाई कर दी, गलती खत्म। इस तरह से आप देखोगे कि मेष राशि के लोग अगर किसी से डरते हैं, किसी की आज्ञा का पालन करते हैं, तो वो माँ होती है। माँ के मामले में इनकी माँ इनकी हर अच्छाई बुराई पूरा जानती भी है, पूरा इनका ध्यान भी रखती है, इनके रहने खाने में कोई कमी नहीं लाती है, बल्कि कोई भी चीज़ आई है तो इनके लिए इनकी माँ हमेशा छुपा के रखती है, इनको सबके साथ इनको भी खाने में कभी भेदभाव नहीं करती है। आप ये समझ जाइए कि इनके भाई कितने भी बड़े हों क्या हो, लेकिन इनकी माँ का इनको विशेष स्नेह मिलता है।
मित्रों के मामले में देखा जाए तो मेष राशि के बहुत अधिक मित्र होते हैं। वैसे ये भी देखा गया है कि इनके ज़्यादातर मित्र इन्हीं की कैटेगरी के होते हैं, यानी मध्यम आय वाले। तो कभी इनको आर्थिक सहायता वो अधिक नहीं कर पाते हैं। मेष राशि वाले वैसे तो अपने कम धन में भी अपना काम चलाने में माहिर होते हैं। कभी अपने मित्रों से अपनी कमजोरी, गरीबी कभी व्यक्त नहीं करते हैं। लेकिन यह है कि मित्रों की संख्या इनकी अधिक होती है। इनके पास अच्छे से अच्छे भी मित्र होते हैं और बुरे से बुरे मित्र होते हैं। ये एक प्रकार से देखा जाए तो ये बिल्कुल मिक्स समाज से संबंध रखते हैं। गलत है तो बहुत ही गलत है, उसके साथ भी ये प्यार से बात करेंगे। अच्छा है, बहुत बड़ा अधिकारी है, बहुत ज्ञानी है, बहुत पढ़ा लिखा है, उसके साथ भी वो ऐसा ही व्यवहार करेंगे प्रेम से, लेकिन कभी अपने मित्रों में ये भेदभाव नहीं रखते हैं। कोई मित्र बहुत पैसे वाला है तो उसका ज़्यादा सम्मान करो, कोई गरीब है, बल्कि ये देखा गया है कि ये अपने गरीब मित्रों से अधिक प्रेम करते हैं, उनका ध्यान रखते हैं और वो मित्र भी इनका विशेष सम्मान करता है। वाहन के मामले में तो मेष राशि वालों का कोई जवाब ही नहीं है। बचपन से इनको वाहन चलाने की एक ऐसी भूत सवार रहती है कि इनके घर में वाहन हो ना हो, पड़ोसियों से, मित्रों से वाहन लेकर ये चलाना जल्द से जल्द सीख ही जाते हैं। टू व्हीलर, साइकिल आदि तो इनकी एक मामूली बात है, कभी-कभी ये बड़ी गाड़ियाँ भी चलाना सीख लेते हैं। ये सब इनके बचपन का जुनून होता है और जो चीज़ ये एक बार देख लेते हैं, मैंने आपको बताया, दोबारा इनको देखने की, समझने की ज़रूरत नहीं होती है। इनका इतना तीक्ष्ण बुद्धि होता है कि एक ही बार में ये पूरा उसका रिजल्ट समझ जाते हैं। घर के मामले में देखा जाए तो वैसे तो मेष राशि वालों को बचपना कहीं बीतता है, युवावस्था कहीं बीतता है, परिवार के साथ रहने का इनको सुख प्राप्त होता है, लेकिन आगे चलकर इनको अपने घर से अलग दूर घर भी रहने का योग बनता है। विद्या भाव, संतान भाव। अब आप देखोगे कि मेष राशि के जो लोग हैं ये बड़ी विद्या ही प्राप्त करने की इच्छा रखते हैं। इनको डॉक्टर बनना है, इनको इंजीनियर बनना है, इनको सीए बनना है, इससे भी बड़ा डिप्लोमा डिग्री प्राप्त करना है, इनको बहुत बड़ा सेना में अधिकारी बनना है, बहुत बड़ा पुलिस ऑफिसर बनना है, आईएएस बनना है। तो ये इनको सुनते हैं ये तो ये इनके दिमाग में एक तेज बुद्धि ये होती है कि हमेशा ये सोचते हैं कि मैं क्यों नहीं बन सकता, मेरे अंदर ऐसी क्या कमी है कि हम नहीं कर सकते। इसीलिए मेष राशि के लोग हमेशा ऊंचा ही सोचते हैं और हमेशा बड़ा बनने का प्रयास करते हैं। अगर इनके परिवार के लोगों का पूरा सहयोग मिला, समय से इनको ट्यूशन, कोचिंग आदि पढ़ाई की में कोई कमी, रुकावट नहीं आई तो ऐसे लोग आईएएस, पीसीएस और इससे भी बड़े बड़े अधिकारी बनते हैं। ये देश सेवा में बहुत अग्रणी होते हैं। देश भक्ति इनके अंदर कूट कूट कर भरी होती है। बचपन से ही ये देश सेवा के प्रति हमेशा सोचते रहते हैं और कोई भी देश प्रेम से संबंधित कोई कार्यक्रम समारोह होता है तो इसमें ये बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। और क्योंकि इनके विद्या संतान भाव में सिंह राशि बैठती है, जिसका स्वामी सूर्य होता है, क्योंकि सूर्य ग्रहों का राजा होता है, इसीलिए ये हमेशा राजा की तरह सोचते हैं। पढ़ाई में भी करेंगे तो राजा की तरह पढ़ेंगे, स्कूल में जाएँगे। हाँ यह है कि व्यवहार इनका बहुत सटीक होता है। अपने अध्यापक को बिल्कुल प्रेम से हाथ जोड़कर प्यार से उनसे बात करेंगे। इनके अध्यापक इनको भी अत्यधिक प्यार करते हैं, इनकी पढ़ाई लिखाई का पूरा ध्यान रखते हैं। यहाँ तक कि कभी सज़ा देने की नौबत आती है तो इनके अध्यापक लोग इनको हल्की सज़ा देते हैं या डांट डपट के छोड़ देते हैं, अधिक कठोर नहीं बनते हैं कि उनके इतना व्यवहार कुशल होता है। और दूसरा ये नाटककार भी होते हैं, ऐसा मायूस चेहरा बना लेते हैं कि अध्यापक लोग भी इनको देख के बड़ा दया करते हैं। लेकिन यह है कि अध्यापक लोग पढ़ाई लिखाई में इनका विशेष ध्यान भी रखते हैं और समय समय पर इन्हें हिदायत भी देते रहते हैं। यही कारण है कि अध्यापक लोगों का प्रेम स्नेह के कारण ये धीरे धीरे पढ़ने में बहुत तेज तर्रार हो जाते हैं और फिर इनका एक जुनून हो जाता है अच्छी पढ़ाई, अच्छी नौकरी, अच्छा आदमी बनने का। अब आप देखोगे कि परिवार बड़ा हो, परिवार में किसी तरह का इनके पढ़ाई के दौरान अगर विघटन ना आए तो निश्चित तौर पे ये एक दिन बहुत बड़े अधिकारी बनते ही हैं। रोग, शत्रु, कर्जा स्थान। अब आप देखोगे कि मेष राशि वालों का लेन देन हमेशा विवादित ही रहता है। पहली बात तो ये किसी से धन लेते नहीं हैं और ले लिया धन तो धन खर्च हो गया, धन के बाद ये भूल जाते हैं कि मुझे समय दिया था उसको वापस करना है, फिर धन आया फिर दूसरे काम में, तो इनके बाद धन तो आता रहता है लेकिन धन के मामले में ये बिल्कुल गंभीर नहीं होते हैं। इन्होंने अगर किसी को धन दे दिया तो ये मान के चलिए कि वो धन इनको एक मुश्त तो कभी मिलता ही नहीं, वो टुकड़े टुकड़े मिलेगा। ये क्रोध भी करेंगे, गुस्सा भी करेंगे। पैसा वो कितना भी खास मित्र है, मित्रता का भी ध्यान रखेंगे, उसे प्यार दुलार से वापस मांगने का प्रयास करेंगे। सामने वाला जितना मेष राशि वालों के सामने बहाना करता है, इतना अन्य राशियों को लोगों को पैसा वापस करने में बहाना नहीं करता है।
फिर भी चूँकि उसको पता होता है सरल विचार के हैं, सीधे हैं, टरका दो, आज नहीं कल ले लेना, अभी नहीं है, बाद में आ जाना, ढूंढ कोशिश कर रहा हूँ, व्यवस्था कर रहा हूँ, छोड़ देते हैं, जाने दो, आज नहीं कल देगा। तो इनका एक विश्वास भरोसा बना रहता है, लेकिन सामने वाला एक न एक दिन विश्वास ज़रूर तोड़ता है। फिर इनको गुस्सा क्रोध भी आता है, लेकिन ये बुद्धिमान होते हैं, पैसा निकालने में धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा करके पैसा ले लेते हैं, सामने वाले के ऊपर भी अधिक बोझ नहीं डालते हैं। हाँ, आगे से ध्यान रखते ज़रूर हैं कि अब नहीं देना है, लेकिन अगर वो व्यक्ति फिर दोबारा इनसे नरम दिल से प्रार्थना करे तो ये इनके पास धन रहे तो ये सहायता करते ही। रोग के मामले में देखा जाए तो मेष राशि वालों को बचपन में फोड़ा फुंसी आदि ज्वर बुखार देखा गया है, लेकिन इनको कोई रोग नहीं होता है। हाँ, ये चीज़ भी एक देखा गया है कि पढ़ाई लिखाई के दौरान इन्हें किसी अब लड़की से, कन्या से मित्रता होती है और वो मित्रता इतनी गहराई में बदल जाती है कि ये उसे इतना दिल से प्यार करते हैं कि जब वो इनका प्यार दोनों का यानी कि स्कूल कॉलेज बदलने पे या किसी अन्य कारण से टूटता है तो इनको बहुत अधिक दुख होता है। कभी-कभी तो इनको कुछ समय के लिए क्षय की बीमारी भी हो जाती है। इतना अत्यधिक प्यार में ये पागल हो जाते हैं। सामने वाला भी इनको वैसे ही प्यार करती है, इनको दिल से चाहती है, लेकिन सामाजिक बंधन होने के कारण और दूसरा मेष राशि के लोग बहुत शर्मीले प्रवृत्ति के होते हैं, तो बहुत सी बात इनकी दिल में ही रह जाती है, अपने दिल की बात ये कह नहीं पाते। और जब इनका दोनों से अलगाव होता है तो वो इनके लिए बड़ा मायूसी भरा, बड़ा निराशाजनक समय होता है। इस दौरान ये बिल्कुल शिथिल हो जाते हैं। कभी-कभी तो खाने पीने से, खेलने कूदने से भी इनका मन बिल्कुल नहीं लगता है। इनके मित्रों के साथ फिर मित्र लोग इनको टहलाना, घुमाना, दूसरी बातों में उलझाए रखना, धीरे-धीरे समय वक्त के साथ ये फिर अपने आप को संभालने में सफल होते हैं। परंतु प्यार ही इनकी एक बहुत बड़ी कमजोरी होती है। सप्तम स्थान वैवाहिक सुख, व्यापार, धर्मपत्नी। अब आप देखोगे कि मेष राशि के लोगों का जो सप्तम घर में यहाँ तुला राशि बैठी, इसका स्वामी शुक्र होता है। तो जिस तरह शुक्राचार्य राक्षसों के गुरु हैं और फिर भी देव पद उनको गुरु पद मिला हुआ है, ठीक इसी प्रकार से इनकी जो धर्मपत्नी होती है अच्छी होती है, सुंदर होती है, पढ़ी लिखी होती है, गोल चेहरा होता है, आंखें मध्यम छोटी होते हैं।
और मध्यम बाल होते हैं। वो चूँकि बातचीत करने में थोड़ा कड़क स्वभाव होता है धीरे धीरे तो वो बहुत मध्यम बातचीत करती है, लेकिन धीरे धीरे वो अपने व्यवहार को उजागर ज़रूर करती है। तो जो वो उसकी शक्ति होती है तो शक्ति के कारण फिर ये अपनी पत्नी के वश में होने लगते हैं। अक्सर करके दोनों में तू तू मैं मैं भी होता है, लेकिन प्यार खूब करते हैं। ये भी अपनी धर्मपत्नी को बहुत प्यार करते हैं, इनकी धर्मपत्नी भी इनको बहुत प्रेम करती है, लेकिन इनकी कोई भी कमी इनके मुंह पे बिना बोले रहती नहीं है। कभी-कभी तो इनको बड़ा चिढ़ हो जाता है, गुस्सा भी आ जाता है, लेकिन सत्य को ये समझते हैं तो ज़्यादातर ये अपने को नॉर्मल बना लेते हैं। इनके साथ दो से तीन बच्चे होते हैं। शादी के पहले वर्ष से दूसरे वर्ष में ही इनको संतान सुख प्राप्त हो जाता है। अधिक से अधिक तीसरे वर्ष तक इनको पहला संतान मिल ही जाता है और वो पुत्र ही होता है। ये भी देखा गया है कि कन्या भी हो सकती है, लेकिन मेष राशि वालों का पहला पुत्र संतान होता है। इनके एक कन्या अवश्य होती है। ये जिस तरह से बचपन से ये धार्मिक होते हैं, पूजा पाठ करने वाले होते हैं, ठीक इसी तरह से इनकी पत्नी भी बहुत धार्मिक होती है और अपने ससुराल में वो इनके माता पिता की, भाई बहनों की सेवा करती है। सेवा में कोई कमी नहीं रहती है और अक्सर करके इनके पिता के द्वारा अपनी बहू का अक्सर प्रशंसा किया ही जाता है। सासू भी प्रशंसा करती हैं, सासू भी ध्यान रखती हैं। अब ये है कि ये कभी-कभी नाराज़ होते हैं कि इनकी पत्नी की प्रशंसा हुई, इनकी प्रशंसा नहीं हुई, लेकिन फिर भी इनकी पत्नी अच्छे कार्य से, अपने व्यवहार से सभी परिवार के लोगों को खुश रखती है। दुर्घटना, मृत्यु, स्थान। अब आप देखोगे कि मेष राशि के लोगों का जो अष्टम घर है वहाँ पर वृश्चिक राशि बैठती है और उसका भी स्वामी मंगल ही होता है। जिस तरह मेष राशि के लोगों का स्वामी मंगल होता है तो इनको बचपन में चोट, चपेट, दुर्घटना आदि का योग बनता है। विशेषकर इनको ज़्यादातर मस्तक पे या सिर पे कहीं ना कहीं चोट के निशान पाए जाते हैं, क्योंकि ये खेल कूद या वाहन चलाते समय, बताया मैंने आपको कि ये धीमी गति से वाहन आदि बचपन में नहीं चलाते हैं, तो इससे इनको ज़्यादातर चोट चपेट लगता है और उसमें सिर में कोई चोट चपेट के निशान भी पाए जाते हैं।
लेकिन उम्र के अनुसार, समय के अनुसार ये अपने आप को धीरे धीरे परिवर्तित करते हैं, अपने ज्ञान का प्रसार प्रचार भी करते हैं और वाहन आदि चलाते समय थोड़ा नियंत्रण करना सीख जाते हैं। वैसे तो इनके अंदर इतनी कला होती है कि ये तेज़ गति से भी गाड़ी चलावें तो उसको कैसा नियंत्रण करना चाहिए, कंट्रोल करना चाहिए, ये इनके अंदर गुण आ जाते हैं। लेकिन विशेषकर तीस पैंतीस वर्ष के बाद यह वाहन आदि आराम से चलाना पसंद करते हैं। इसके बाद फिर दुर्घटना आदि होने की संभावना कम होती है। धर्म स्थान, भाग्य स्थान। अब आप देखोगे कि मेष राशि के लोगों के भाग्य स्थान में धनु राशि बैठती है, उसका स्वामी गुरु होता है। ऐसे लोग बहुत ही कट्टर धार्मिक होते हैं। अपने भगवान के प्रति इनकी इतनी गहरी आस्था होती है कि ये किसी से भी कुछ नहीं मांगेंगे, लेकिन भगवान से प्रार्थना करते समय अगर इनको कोई कमी है, कोई आवश्यकता है, तो भगवान से ये अपने अंतरात्मा से प्रार्थना करना, उनकी सेवा करना, उनकी भक्ति करना और फिर अपने क्या आवश्यकता है उसकी प्रार्थना करना प्रारंभ करते हैं। ये भी देखा गया है कि जो भी ये भगवान से प्रार्थना करते हैं, इनकी मनोकामना अक्सर पूरी अवश्य होती है। धार्मिक तीर्थ यात्रा करना इनको बहुत प्रिय होता है। एक तो बचपन से ही इनको <coughs> धार्मिक तीर्थ यात्रा करने का अवसर मिलता है और ये अपने युवावस्था में भी धार्मिक तीर्थ यात्रा करते रहते हैं। अपने परिवार के साथ, अपने पत्नी बच्चों के साथ तीर्थ यात्रा में इनको बड़ा आनंद आता है। इनका एक प्रकार से विशेष आकर्षण होता है भगवान के प्रति, तो ये बड़े दुर्लभ दुर्लभ स्थानों पर तीर्थ यात्रा करते हैं और वहाँ जाकर पूजा पाठ करना, दान धर्म करना इनकी विशेषता होती है। मेष राशि वालों का भाग्य का उदय 30-35 वर्ष के बाद धीरे धीरे तेजी से होने लगता है। फिर इसके बाद इनका अच्छा खासा घर, मकान, वाहन आदि हो जाता है। इनके बच्चे भी धीरे धीरे पढ़ लिख के होशियार होते हैं, बहुत ही मेधावी होते हैं और वो भी अपने योग्यता अनुसार बड़ी जल्द ही अपने पद पर, पैर पर खड़े हो जाते हैं। क्योंकि मेष राशि के लोग जब एक बार धन बचाना सीख जाते हैं, तब इनके पास धन इस तरह बढ़ता है कि आप सोच भी नहीं सकते कि ये कुछ ही वर्षों में इतनी अच्छी खासी धन संपत्ति जमा कर लेते हैं कि इनकी कोई भी घर से संबंधित कोई भी बड़ी आवश्यकता अपने आप पूर्ण हो जाती है।
पिता स्थान, मान सम्मान, प्रसिद्धि, नौकरी। अब आप देखोगे कि इनके मेष राशि के लोगों का दसम घर में मकर राशि बैठती है, उसका स्वामी शनि होता है। तो शनि मेष राशि के लिए नीच का माना जाता है, इसलिए इनके जीवन में 35 वर्ष के बाद इनके जीवन में उन्नति होने लगती है। वैसे तो इनको नौकरी करते हैं तो नौकरी में भी अच्छी खासी इनको मनपसंद नौकरी मिलती है। नौकरी चूँकि इनको कई बार बदलना पड़ता है और जब तक ये अपने मनपसंद की नौकरी नहीं प्राप्त कर लेते हैं तब तक ये अपना स्थान परिवर्तन करते रहते हैं और ये करते करते इनको तीस बत्तीस वर्ष तो लग ही जाते हैं। इनका इनके पिता से अच्छे संबंध रहते हैं, ये अपने पिता का सम्मान करते हैं, लेकिन इनके पिता इनको कुछ और बनाना चाहते हैं, ये कुछ और बनना चाहते हैं। तो यहाँ पर कभी-कभी पिता पुत्र के बीच में वैचारिक मतभेद होते हैं, परंतु यह अपने पिता के आज्ञाकारी होते हैं। पिता की कोई बात को यह कभी उनकी अवहेलना नहीं करते हैं। यही कारण है कि इनके पिता भी इनको अत्यधिक प्रेम करते हैं। अधिकारियों के मामले में देखा जाए तो मेष राशि के लोग बिल्कुल उद्दंड स्वभाव के होते हैं। अधिकारियों की कोई कमी आई तो ये उनके मुंह पर उसकी कमी बोलेंगे, बिल्कुल डर नहीं है। अधिकारी है बोल देंगे तो वो हमारा नुकसान कर सकता है, हमें परेशान कर सकता है, कुछ नहीं, उसकी कमी बोलना। और विशेषकर मेष राशि वाले अपने मित्र, अपने अधीनस्थ कर्मचारी आदि को अगर कोई अधिकारी परेशान कर रहा है, ये किसी भी विभाग में हो, तुरंत विरोध करते हैं। यहाँ तक कि ये व्यक्तिगत रूप से उसको ले लेते हैं और अधिकारी को ये हमेशा वार्निंग देते हैं। और अगर ये वार्निंग में भी ना समझदारी किया तो ये उसके विरुद्ध आक्रोशित भी हो जाते हैं। यही कारण है कि मेष राशि के लोगों को अक्सर करके अपने अधिकारियों का टकराव होता रहता है और अधिकारी लोग इनको परेशान करने की कोई भी युक्ति छोड़ते नहीं है। अवसर मिला तो अधिकारी लोग इनका व्यक्तिगत तो प्रशंसा बहुत कम करते हैं। ऐसा नहीं कि हर अधिकारी ही इनका विरोधी हो, ये अपने अधिकारियों का सम्मान करते हैं, उनकी आज्ञा का पालन करते हैं। लेकिन ये चीज़ देखा गया है कि इनके मित्र या अधीनस्थ लोगों को कोई अधिकारी परेशान करता है तो ये विरोध अवश्य करते हैं और यही विरोध इनकी परेशानी का कारण भी बनता है। आप देखोगे कि अगर मेष राशि के लोग व्यापार बिजनेस करते हैं तो ये व्यापार बिजनेस में बहुत तेज़ी से उन्नति करते हैं। शुरू शुरू में इनको व्यापार व्यवसाय में बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, कभी-कभी तो इनके व्यापार व्यवसाय में नुकसान भी उठाना पड़ता है। लेकिन ये चूँकि इतने आत्मविश्वास होता है इनके अंदर कि ये कभी भी अपनी हिम्मत हारते नहीं हैं। इस बार नुकसान हुआ तो अगली बार फिर प्रयास करेंगे ऐसा नहीं कि ये मैदान छोड़ के भाग जाएँ, व्यापार बदल दें या कुछ नहीं, ये अपने काम में, व्यापार में लगे रहेंगे और जब तक ये उसमें लाभ नहीं कमा लेते तब तक ये उसमें कोई समझौता नहीं करते हैं। क्योंकि मेष राशि के लोग बड़े दयालु किस्म के होते हैं, गरीबों को उधार देना, दीन दुखियों की सहायता करना, तो ये भी इनके परेशानी का एक कारण बन जाता है। लेकिन ये अपने व्यवहार में कभी परिवर्तन नहीं कर पाते। इनको कितना भी लोगों द्वारा ठगा जाए, ठगे जाते हैं, कभी-कभी इनका नुकसान भी होता है, लेकिन यह फिर भी अपनी दया भावना कभी कम नहीं करते। यही कारण है कि जब 30-35 के बाद इनका भाग्योदय चलने लगता है तब वो बिल्कुल तीव्र गति से चलता है और बहुत जल्द ही ये फिर बड़े आदमी बन जाते हैं। नौकरी भी करते हैं तो 30-35 के बाद ये फिर अधिकारी वर्ग में बढ़ते हैं और धीरे-धीरे इनका पदोन्नति होते होते ये उच्च पद पर अवश्य पहुंचते हैं। वैसे तो मेष राशि के लोग पुलिस में, सेना में, देश की सुरक्षा में, रक्षा विभाग में बहुत अग्रणी होते हैं। इसमें इनको जॉब आदि मिलना मुँह मांगी मुराद की तरह होती है और इसमें अगर ये सफल हो गए तो ये देश के लिए बहुत कुछ करते हैं और दुश्मनों के दांत खट्टे करने में इनको बहुत मज़ा आता है। लाभ स्थान बड़ा भाई, आप देखोगे कि मेष राशि के लाभ स्थान में, बड़ा भाई स्थान में कुंभ राशि बैठती है। इनको बड़े भाई का सुख रहता जरूर है। बचपन में बड़े भाई का खूब लाड प्यार मिलता है, लेकिन जब ये युवावस्था में आ जाते हैं तो बड़े भाइयों का उतना सहयोग इनको नहीं मिलता है। परंतु यह अपने भाइयों के लिए हमेशा सहयोग करना, सहायता करने में तत्पर रहते हैं और उनका हर तरह से सहायता करने में कभी ये पीछे नहीं रहते हैं। लाभ के मामले में देखा जाए तो ये लाभ उतना ही कमाते हैं, कभी गलत नीति से लाभ नहीं कमाते। वैसे ये भी देखा गया है कि कभी-कभी मेष राशि के लोग गलत संगत में पड़कर ये गलत तरीके से भी धन अर्जित करने का प्रयास करते हैं, जिसमें ये लड़ाई झगड़ा, तस्कर आदि की लोगों के साथ जुड़ जाते हैं, लेकिन वो इनके जीवन के लिए बहुत हानिकारक भी होता है। व्यय स्थान, खर्च स्थान, विदेश। अब आप देखोगे कि मेष राशि के व्यय स्थान में मीन राशि बैठती है, जिसका स्वामी गुरु होता है। देव गुरु बृहस्पति होने के कारण इनका दूर दराज यात्रा करने का जीवन में बहुत अवसर मिलता है और ये जो भी यात्रा करते हैं इनकी यात्रा हर प्रकार से सफल होती है।
इनको यात्रा करना बड़ा पसंद आता है। विशेषकर धार्मिक तीर्थ यात्रा में अपने परिवार माता पिता को ले जाना या माता पिता को तीर्थ यात्रा में भेजने में इनको बड़ा आनंद आता है। और अपने साथ साथ ये अपने मित्रों को, पड़ोसियों को, रिश्तेदारों को भी तीर्थ यात्रा कराने में इनको बड़ा आनंद आता है। धन खर्च के मामले में ये कभी अपने जीवन में कंजूस नहीं बन पाते हैं। ये जहाँ भी रहेंगे सबसे बढ़ चढ़कर खर्च करते हैं और ज़्यादातर ये लोग अपने परिवार के लोगों के प्रति एक प्रकार से एहसान करते हैं। वैसे ये भी देखा गया है कि परिवार के लोग कोई एहसान इनका मानते नहीं हैं, लेकिन फिर भी इनको अपने अंदर बड़ा सुकून महसूस होता है और अपने परिवार के लिए हमेशा ये कुछ न कुछ करते रहते ही हैं। मेष राशि वालों का शुभ दिन मंगलवार है। इनका शुभ रत्न मूँगा पहनना चाहिए, पाँच से सात कैरेट अनामिक उंगली में, और विशेषकर मंगलवार के दिन सुबह सात से नौ के बीच धारण करना चाहिए। इनका शुभ रंग लाल है और हनुमान जी की सेवा पूजा करने से इनको विशेष लाभ मिलता है। मेष राशि के लोगों को लाल रंग का कपड़ा, पेन, रुमाल कुछ न कुछ अपने पास रखने से इनको विशेष मानसिक शांति प्राप्त होती है। तो मित्रों, आज मैंने आप लोगों को मेष राशि के लोगों के जीवन के बारे में जो विस्तार से बताने का प्रयास किया है, मुझे आशा है कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया है और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलें। नमस्कार।